दोस्तों, स्वागत है एक नई कहानी में। दोस्तों, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।
बेबसी देखिए कि वीडियो वायरल होने के डर से पति gangrep पीड़ित पत्नी के साथ चार दिनों तक अपने ही घर में कैद रहा, मगर आखिरकार वो भी हो गया जो कतई नहीं होना चाहिए था। gangrep का ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अलवर के पास एक पति और पत्नी बाइक से कहीं जा रहे थे कि अचानक उन्हें दो बाइक पर सवार पांच लोगों ने घेर लिया। पहले ये लोग उन्हें रोड से अलग एक सुनसान जगह पर ले गए और फिर पति की आंखों के सामने न सिर्फ उसकी पत्नी से ज्यादती की, उसका gangrep किया, बल्कि अपनी इस काली करतूत का वीडियो भी बना लिया ताकि इस वीडियो के जरिए उन्हें धमकाया भी जाए और ब्लैकमेल भी किया जाए। बेबसी देखिए कि वीडियो वायरल होने के डर से पति gangrep पीड़ित पत्नी के साथ चार दिनों तक अपने ही घर में कैद रहा, मगर आखिरकार वो भी हो गया जो कतई नहीं होना चाहिए था। gangrep का ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। उस वीडियो में एक पति है, उसकी पत्नी है और उन्हें घेरे हुए पांच वहशी हैं। एक सुनसान इलाके पर इन गुंडों ने इस जोड़े को घेर रखा है। एक ने पति ने गिरेबान को दबोच रखा है तो दूसरे ने पत्नी का, और तीन आरोपी हैं। जिसने पति का गिरेबान पकड़ा हुआ है वो लाल टी शर्ट में था, जिसने पत्नी के गिरेबान को दबोचा हुआ वो पिंक शर्ट में था और तीसरा हरी टी शर्ट में नजर आ रहा था। उनका एक साथी इस पूरी वारदात का वीडियो बना रहा था, जबकि पांचवां साथी नीली टी शर्ट में दिखाई दे रहा था। पांचों दरिंदों को शक था कि गांव का ये जोड़ा बिना शादी के साथ घूम रहा है, जबकि वो दोनों शादीशुदा है। वीडियो में बहस के दौरान बार बार ये जोड़ा कह रहा है कि अगर उन्हें शक है तो वो उनके घर वालों से बात कर लें, मगर ये पांचों लड़के के सामने लड़की के साथ ज्यादती करने पर आमादा थे। चंद लम्हों के बाद इन वहशियों ने पति के सामने उसकी पत्नी के साथ एक एक करके गैंग रेप किया और उसका वीडियो भी बना लिया। पति बार बार पत्नी को छोड़ने की गुहार लगा रहा था, मगर ये वहशी मानने को तैयार नहीं थे। उलटा उसे डंडों से पीटते जा रहे थे। इन पांच वहशियों ने पति को इतना मारा कि पत्नी को उनकी जिद के आगे झुकना पड़ा। जितनी बार पति विरोध करता, पत्नी पर उनकी हैवानियत उतनी बार बढ़ती जा रही थी। इन तीनों के अलावा इनके पांचवें साथी ने, जिसने नीले रंग की टी शर्ट पहन रखी है, लड़की को छुड़ाने की कोशिश की, मगर उसके बाकी साथियों ने उसकी बात को अनसुना करके उसे ही वहां से हटा दिया। करीब तीन घंटे तक ये वहशी बेबस लड़की से बलात्कार करते रहे और जब उन्हें लगा कि इन्हें जिंदा छोड़ना उनके लिए खतरनाक हो सकता है तो उन्हें धमकाने लगे कि वीडियो वायरल कर देंगे। इतना ही नहीं, पीड़ित लड़के के पर्स से जाते जाते पैसे भी ले गए और वीडियो वायरल न करने के लिए दस हजार रुपये बाद में देने को भी कह गए। वारदात के बाद पति और पत्नी इस कदर सदमे में चले गए कि पुलिस के पास जाने के बजाय घर जाकर खामोश बैठ गए।
फिर दो तीन दिन खामोश रहने के बाद पति और पत्नी ने तय किया कि वो अब चुप नहीं बैठेंगे और आरोपियों को सजा दिलाकर रहेंगे। तब जाकर कही ये वहशियाना gangrep की वारदात दुनिया के सामने आई। पुलिस के ने घटना के बारह दिन बाद अब जाकर पाँच आरोपियों को गिरफ्तार कर ही लिया है। तीस अप्रैल को पीड़ित पति पत्नी एसपी के पास पहुँचे। वहाँ उन्होंने अपनी आपबीती सुनाई। एसपी साहब ने कार्रवाई का आश्वासन तो दिया, मगर इसके बावजूद एफआईआर दर्ज करने में अलवर की थाना गाजी पुलिस को दो दिन लग गए और करीब पाँच दिन में पुलिस उन पाँच में से सिर्फ तीन मुलजिमों को गिरफ्तार कर पाई, जबकि वारदात को अंजाम देने वाले कोई पेशेवर बदमाश नहीं बल्कि 20 से 25 साल के कुछ ऐसे लड़के हैं जिन्होंने राजस्थान पुलिस को नाच नचा रखा था। 26 अप्रैल 2019 दोपहर तीन बजे अलवर बाईपास रोड अपने ससुराल लालवाड़ी से निकल पीड़ित लड़का अपनी पत्नी को लेकर तालवृक्ष अपने घर की तरफ जा रहा था। थाना गाजी अलवर बाईपास रोड पर दुहार चौगान वाले रास्ते से अभी कुछ ही दूर पहुँचा था कि अचानक दो बाइक पर सवार पाँच लड़के उनकी बाइक के आगे पीछे चलने लगे। सभी लड़कों की उम्र 20 से 25 साल के बीच थी। कुछ देर परेशान करने के बाद बदमाशों ने पीड़ित पति पत्नी की बाइक के आगे बाइक लगाकर उन्हें रोक लिया। थाना गाजी अलवर बाईपास रोड पर रेतों के बड़े बड़े टीले हैं, जिनके अंदर क्या हो रहा है ये रोड से बिल्कुल भी नजर नहीं आता है। टीलों के बीच लाकर पाँच वहशियों ने पति के साथ जमकर मारपीट की, फिर उसे बंधक बना लिया और फिर उसी की आँखों के सामने उसकी पत्नी का gangrep किया गया। ये वहशी यहीं नहीं रुके, बल्कि उन्होंने इस पूरी वारदात का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। gangrep करने के बाद डरने के बजाय तमाम आरोपी उलटा महिला के पति को धमका रहे थे। वारदात के अगले दिन वो न सिर्फ हत्या की धमकी दे रहे थे, बल्कि उगाही फिर करने की कोशिश कर रहे थे। साथ वारदात के वक्त बनाए गए वीडियो को वायरल करने की बार बार धमकी दे रहे थे, जिसके डर की वजह से 30 अप्रैल तक इस दंपति ने पुलिस में मामला तक दर्ज नहीं कराया। खबरों के मुताबिक पीड़ित दलित समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, लिहाजा पुलिस ने आईपीसी और एससी एसटी एक्ट की धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। हालाँकि पुलिस को इस मामले में एफआईआर करने में तीन दिन का वक्त लग गया। थाना गाजी पुलिस थाने ने 2 मई को कहीं जाकर इस मामले में एफआईआर दर्ज की, जिसके चार दिन बाद कार्रवाई के डर से आरोपियों ने 6 मई को वीडियो वायरल कर दिया। वायरल वीडियो के आधार पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने आरोपी अशोक इंद्रराज और घटना का वीडियो बनाने वाले मुकेश को गिरफ्तार कर लिया, जबकि पुलिस को छोटे लाल और हंसराज की तलाश लगी थी। उनकी तलाश में पुलिस दिल्ली, राजस्थान और यूपी के अलग अलग इलाकों में छापेमारी कर रही थी। पुलिस के मुताबिक gangrep में शामिल सभी आरोपी ट्रक ड्राइवर या हेल्पर हैं। घटना के।